भाव वोधग एक्स्लामेशन अंग्रेजी में मन के अलग-अलग भावो को प्रकट करने का अपना ही तरीका होता है ये सरल भी है और बहुत सुन्दर भी है हैरानी, दुखी, खुशी, नाराजगी और भी दूसरे भावो को छोटे-छोटे वाक्यों वह दो-तीन सब्धों में आसानी से प्रकट किया जा सकता है इन सब्धों और वाक्यों को हम आमबोलचाल में बार-बार प्रयोग करते रहते हैं और कर भी सकते हैं जिनने इंग्लिश नहीं आती वो भी इनका प्रयोग आसानी से कर सकते हैं कितनी बड़ी विजय, what a great victory, प्रभु मेरे, God heavens, सुनिये, hello, listen, फटाफट करिये, hurry up please, कितनी बुरी बात, how terrible, कितने अपमान की बात है, how disgraceful, बड़ी फिजूल बात है, how absurd, उसकी इतनी हिम्मत, how dare he, क्या खूब, how sweet, कितना सुन्दर, how lovely, प्यारे, oh dear, जल्दी चलो, hurry up, चुप रहिए, please keep quiet, हाँ, ऐसा ही, yes, it is, सच मुझ, really,